हरी कृष्णा दोस्तों आज हम कम से कम और जाद से जाद कपड़े में कली का नाप निकालना सीखिए लिए कि हम ये उपर से कम और नीचे से जादा रखते हैं तो किस नाप से रखते हैं तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम कितनी कलियों का गाउन या लेंगा बना रहे हैं लेंगे और गाउन में हम एक जैसे ही कलिया निकालती है यदि हम कम से कम कपड़े में ये कलिया निकाल रहे हैं तो हमें कम से कम ही कलिया लेनी चाहिए क्योंकि दोनों साइट जो سलाइ में जाता है उससे भी हमारा घेरा कम हो जाता है तो अगर आपके बस कपड़ा कम है दो या धाई मिटर है या तीन मिटर है तो आप 10 कलीयां ही बनाते या ज़दा 12 कलीया बनाते कलीयां लगाते हैं हमें जोडे में लगाने होती हैं क्योंकि जैसे हम दस कली लगा रहे हैं तो पांच कली आगे आ जाएंगी और पांच कली पीछे आ जाएंगी इसे तरह से हम जोडे में बनाएंगे नो, पांच, साथ इस तरह की हम टोटल कले नहीं लगाएंगे क्योंकि फिर एक कली जो बचेगी वो बीच में एड़स नहीं हो पाईगी दोना साइड हम सिलाई का भी रखी है हम मान लेते हैं हम 12 कली का गाउन या देहंगा बनाएंगे उसके लिए हमें कमर का नाप भी पता होना चाहिए हम यहां से कली बनाएंगे तो हमारा यहां कमर का नाप होना चाहिए हमरे पता जैसे हम यहां पर बनाएंगे 40 कली का अगर हमारी कमर व्युक्ल फिट 40 इंच है तो हम 2 इंच लूजिंग भी ले सकते हैं और साथ में हम इसमें प्लस सिलाई का भी ले सकते हैं मैं यहाँ पर 42 इंच कमर का बनाऊंगी इसमें लूजिंग भी आ गई है और इसमें हमारा स्टिचिंग मार्जन भी आ गया है तो यह हमारी कमर है 42 इंच अभी हम सबसे पहले कमर का नाप निकालेंगे कमर की कली उपर से हम यहां से कितना नाप लेंगे तो मना हमारी जो कमर है 42 इंच है और हमें कलिया कितनी निकलनी है 12 तो हम इसको कमर के जो पार्ट को जितनी भी हमें कलिया निकलनी है उससे डिवाइट कर देंगे यहां पर हम डिवाइट करके देख लेते हैं यह हमारा 42 कमर का नाप है और हमें 12 कलिया निकलनी है 12 तिया 36 यहां पर हमारा 6 इंच बच गया हम यहां पर पॉइंट ले लेंगे और 12 पंजे 60 यह हमारा साड़े 3 इंच नाप आ गया इसके साथ हम एक इंच सिलाई का मरजन ऐड़ कर देंगे क्योंकि हमारा दोनों साइट सिलाई में जाएगा आधा आधा इंच तो यह हमारा हो जाएगा साड़े चार इंच साड़े चार इंच हम उपर से कली कनाप रखेंगे 4.5 इंच अगर हमारे पास बहुत सारा कपड़ा है चार या प्माच मीटर है तब भी हम वही नाप से घेरा बनाएंगे और अगर हमारे पास कम कपड़ा है तब भी बस हमें अगर हमारे पास कम कपड़ा है तो हम कम कलिया बनाएंगे कम से कम कलियों में हमारा ज़्याद से ज़्यादा गेरा बनेगा हमारे पास गेरा बनाने के लिए 4 मीटर कपड़ा है 4 मीटर में सबसे पहले हमारा जो नाफ है कमर का यह इंचीज में है और हमारी कलिया भी इंचीज में है तो हम जो 4 मीटर कपड़ा है उसे भी इंचीज में कर लेंगे तो 1 मीटर कपड़े में हमारे पास होते हैं लगभग 49 इंच हम राउंड फिगर 40 इंच मांग लेते हैं और उसके बाद पासे 4 मीटर कपड़ा तो हम इसे 4 से madip laई dot 가지고 गेंगे चाच्चु 16 the Nah 16 inch हमारे पस और जाएगा हम अरप गहरे के लिए hou yao इंच है इसे भी हम जिस तरह से हमने कमर का यह कली निखाली थी उसी तरह से हम निखालेंगे यह गहरे के लिए chronicar as best जितना हम नarta घेरा है ुसे हम यहां पर रख लेंगे और हमारी कलियां है 12 तो हम 12 से डिवाइड कर देंगे तो लगबग 13.5 एंच हमारे पास यहां पर आ जाएगा यह हमारे पास 13.5 एंच आगया यह हम एज़िटीज लेंगे क्योंकि हमारे पास कपड़ा उतना ही है चार मीटर ही है अगर हम यह एक बंद कली का बनाएंगे तो हमेरे पास कपड़ा चार मीटर ही है उसमें मार्जन नहीं लेंगे प्लस margin नहीं करेंगे पर अगर हम एक कली इधर से और एक कली दर से निकाल रहे हैं तो हम इसमें थोड़ा सी साड़ी तेरह से जज़ादा भी घयार ले सकते हैं क्योंकि हमारा इस तरह से कपड़ा बचता है तो इस तरह से तो हम काफी सारे गेरे को बना सकते हैं 15.30 तो यहां पर हमारा आ जाएगा 15.30 इंच यादि हम कम घेरे का बना रहे हैं माना हमारे पास धाई मीटर कपड़ा है उसी में हमें कलिया निकाल ली है तो हम जितना भी धाई मिटर कपड़ा हो गया हमारा 100 इंच उसे हम 12 से डिवाइट कर देंगे तो यह हमारा फिर से हम भाग करके देख लेते हैं ग्यार राट हां मैं मैं अले कम इंभय क sì ये मरत पासाλλά क्पड़ा था हमने हुवक UA कुल अगर हमारे पासदीव औहिंच उस्तार से हम कम से कम कपड़ Etrie को निकाल कर सकते हैं कली निकालने का तरीका हमारे पास बही है चाहे हमारे कम हो या ज्यादा हमें कली उतनी लेनी है जितनी हमारी कमर है गेरा हम कम ज्यादा कर सकते हैं अब देख लेते हैं हमें कलने की कुटिंग इस तरह इसे करनीं है तो इशसे हम पहले पेपर अब कर सकती है या फिर डारेक्ट कपड़े भी कर सकती है तो सबसे पहले हमें इसी ले ले लेनी है हमारी जितने भी गाउं लेहंगी की लंबाई है माना कि मुझे 40 इंच का बनाना है तो 40 में से हम 1.5 इंच माइनस कर देंगे तो यह हमारे पास हो जाएगा 38.5 इंच यह हमने बैल्ट के लिए माइनस किया है जब हम बैल्ट को जोड़ेंगे तो हमें 1.5 इंच प्लस करना है तो हम टोटल 40 इंच भी रख सकते हैं क्योंकि लहले थोड़े से लंबे ही चलते हैं तो हम सबसे पहले 40 इंच की लंबाई ले लेंगे मान दीजे यह हमारी पुरी 40 इंच की लंबाई है तो इसे हमने इस तरह से फोल्ड कर लिया है क्योंकि कली लीचे की तरफ ज्यादा घेर से इस तरह से आती है तो हमारे का हमरे है 4.5 इंच यह हमने फोल्ड कर लिया है तो हम इसका आधा कर लेंगे यह हमारा हो गया इतना 4.5 इंच इसको हम हाफ करेंगे इस तरह से मोड़ भी सकते हैं इंच टेप से उससे भी आप इस तरह से निशान लगा सकते हैं अगर आपको दिक्कत होती है तो इस तरह से निशान लगा लेंगे या फिर यह हमारा हाजाएगा सबा दो इंच 2.25 इंच इसी तरह से जो यह हमारा साड़े तेरा इंच आया है यह आपे हम कगम घेरे का बना रहे हैं यह हमारा ज्यादा घेरे का साड़े तेरा इंच आया है और कम घेरे के लिए हमारे पर साड़े आठ इंच आया है अगर हम कम घेरे का बनाना चाहते हैं तो इसे भी हम हाफ कर लेंगे तो यहां पे से हमारा हो जाएगा सवा चार इंच, यह हमारा साड़े आठ का आदा हो जाएगा सवा चार, यहां से हम पूरा ही ले ले लेते हैं, मान लेते हैं, यह सवा चार इंच है, चुछी मेंडे कावेस परी बनाया है, इसे हम इस तरह से मिला देंगे, और अब हम इसके क्टिंग कर लेंगे अब हम इसी तरह से ही जोड लेंगे जब हमारा गलिया जोल जाएंगे थो नीचे से थोड़ी सी शेट धी कर देंगे कंगे करते हम जैए fordi कि इस तरह से कलिय को बनकर रेड़ी हो जाएगी यह उपर से कम है नीचे से मेरा घेरा थोड़ा सा कम रह गया था इस तरह से हम कले की फटिंग रह सकते हैं और कम से कम कप्रे में और जाते से जाधा कप्रे में हम अपने आपकी इसका नाप निकाल सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट केजिए वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और वीडियो देखने के लिए लहंगाज, चोली, दोपटाज, डिजाइनिंग और अगली वीडियो को जरूर देखेगा, थैंक यू